omshanti. 18 नवंबर की श्री वरदान में आप सबका स्वागत है। कुछ समय हो गया है, हम थोड़े से डिले हो गए हैं वरदानों को अपलोड करने में, इसके लिए मुझे माफ़ी चाहिए। लेकिन हम अब चार दिन के जो वरदान हैं उनको हम कंटिन्यूसली दो दो करके, आज दो और कल दो करके हम इसको अपलोड करेंगे। तो इनका आप लाभ लीजिएगा और आगे हो सके तो फॉरवर्ड करिएगा और के साथ में। तो परमपिता परमात्मा आज कहते हैं कि सदा खुशी की खुराक खाने और खिलाने वाले खुशहाल, खुश नसीब भवा, खुद भी खुशहाल और औरों को खुश नसीब बनाने वाले। तो आप बच्चों के पास सच्चा अविनाशी धन है। कौन सा? ज्ञान, स्व की पहचान जिसको आज सारी दुनिया ढूंढ रही है, सच्चा प्रेम, सच्ची खुशी, सच्ची शांति को जो ढूंढ रही है, वो जब तक हमें आत्मा का ज्ञान ना मिले तब तक हमें वो मिल नहीं सकती है कि हम हैं कौन, कहाँ से आए हैं, किसके हम हैं, मतलब परमात्मा और हमारा संबंध क्या है। तो परमात्मा कहते हैं धन है इसलिए सबसे साहूकार आप हो, अविनाशी धन है इसलिए सबसे साहूकार आप हो। कौन सा धन? सुख शांति सबसे आज कीमती धन है। चाहे सूखी रोटी भी खाते हो लेकिन खुशी की खुराक उस सूखी रोटी में भरी हुई है। देखा जाए तो कई धर्मों में एंड स्पेशली बाइबल में भी लिखा हुआ है, जो एंड ऑफ डेज के बारे में बात करी हुई है या एपोक्लिप्स या विनाश के समय की बात करी है, उसमें कहा है रेवलेशंस में कि अंत समय में जो कमज़ोर होंगी आत्माएँ, मतलब कि मीक एंड वीक, मीक मतलब जो जवाब नहीं देने वाली, जो लड़ाई झगड़ा नहीं करने वाली, उनको तो मीक ही कहा जाएगा ना इस दुनिया में, मतलब कि उनके अंदर कुछ दम नहीं बोलते हैं इस दुनियावी तरीके से। और वीक, वीक मतलब धन से कमज़ोर या तन से कमज़ोर, जो कि बहुत सारे जन्म लेने के बाद में तो हो ही जाता है, जो कि हमें परमात्मा से कहा है। जब बहुत जन्म लेते हो आप तो आपका तन कमज़ोर हो जाता है, आपके पास में धन की प्रॉब्लम होती हैं, ये सारी चीज़ें। तो इसलिए परमात्मा कह रहे हैं जो सूखी जो रोटी खाते हैं, सूखी रोटी में भरी हुई है क्या? खुशी की खुराक, क्योंकि कौन मिल गया? परमपिता परमात्मा मिल गया। उसके आगे कोई खुराक नहीं, कोई कंपैरिजन है उसके समय? कुछ उसके सामने कंपैरिजन नहीं है, क्योंकि दुनिया वालों के पास में आज धन बहुत है, लेकिन वो धन होते हुए भी आज कुछ मीठा नहीं खा पाते, क्यों? डायबिटीज़ हुई भी है। अच्छे अच्छे खाने खाने की कोशिश करते हैं लेकिन फिर भी संतुष्टता नहीं मिलती है। लेकिन परमात्मा से जुड़ने के बाद में अगर आपको सूखी रोटी भी मिल जाए तो हम धन्य अपने आप को मानते हैं। सबसे अच्छी खुराक खाने वाले, सुख की रोटी खाने वाले आप हो, इसलिए सदा खुशहाल हो। सबसे सुख की बात तो यह है कि हमें परमपिता परमात्मा की पहचान मिली, स्व की पहचान मिली, कहाँ से आए हैं परमधाम, वो लाल प्रकाश की दुनिया, उसकी पहचान मिली। वहाँ पर योग लगाना हमें शुरुआत हुई उसकी, उसके बाद में पता चला कि दुख की दुनिया ज़्यादा लंबा चलने वाली नहीं है। इससे अच्छी और खुशी की बात क्या है, क्योंकि चारों तरफ जब दुख होता है तो परमपिता परमात्मा अपने बच्चों के ऊपर कृपा दया करने के लिए वो एक लीला रचते हैं, ब्रह्मा द्वारा स्थापना, शंकर द्वारा विनाश और विष्णु द्वारा पालना। तो स्थापना हो रही है brahmakumaris, ब्रह्मा द्वारा स्थापना, शंका द्वारा विनाश आप चारों तरफ देख ही रहे हैं, उसके तरीके निकल रहे हैं। लोगों के अंदर patience, tolerance, धैर्यता और आपस में जो भाईचारा है वो ख़त्म होता जा रहा है। चाहे आपस धर्म वाले ही हों, अपने ही धर्म वाले हों, आपस में लड़ रहे हैं, चाहे और धर्म वालों से लड़ रहे हों, और चाहे जात पात के भेदभाव हों, ये सारी चीज़ें आज होनी ही हैं। तो परमात्मा कहते हैं तो ऐसी खुशहाल, तो ऐसे खुशहाल रहो जो और भी देखकर खुशहाल हो जाएं, तब कहेंगे खुश नसीब आत्माएं। दुनिया वाले छोटी छोटी बातों में आकर के घबरा करके डर जाते हैं या विघ्न आने से परेशान हो जाते हैं, लेकिन जब हम परमात्मा का हाथ पकड़ते हैं तो परमात्मा कहीं ना कहीं से हमें उनका कार्य कराने के लिए आगे बढ़ाते हैं। अगर हम अपना कार्य समझें तो फिर जो हमने कहा कि सब कुछ तेरा तेरा तेरा, वहाँ पे हम अमानत में खयानत कर देते हैं। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं तब जाके हमारी खुशी चली जाती है। सबसे पहला मुख्य रीज़न तो यही है कि हम जब अपना अपना मेरा मेरा मानना शुरू करते हैं तो हमारी खुशी गायब होनी शुरू होती है, सुख भी गायब होना शुरू होता है। लेकिन जब हम कहते हैं सब कुछ तेरा है, धन तन मन धन ये सब आपका है, हम आपके ऊपर ये निछावर करते हैं कि आप इसको जैसे भी यूज़ करना चाहो करो आप, है ना। तब जा कर के परमात्मा बुद्धि में आइडियाज़ डाल देते हैं कि बच्चे ये करो, ऐसे करो, ऐसे करो, इससे कॉन्टैक्ट करो, इससे मिलो, इससे करो। तो ये सब कुछ करवाता कौन है? परमात्मा। लेकिन उसके पीछे बैकग्राउंड में मेन चीज़ होनी चाहिए कि हमारा तन मन धन सब आपका। ये है सबसे पहला खुशी का और सुख का सबसे पहला राज। ये सिखाया था brahmakumaris, इसमें आप भी आकर के सीखे इसको। omshanti इसके साथ।